स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने होम साइंस क्लास में। हम दोबारा मिले। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और पढ़ रहे होंगे क्रम वाइज, ठीक है ना फ्रेंड्स। हमारा चैप्टर था लेसन फोर, क्या था लेसन फोर, और क्या था sansadhan प्रबंधन, ठीक है ना। ये इतना हम कंप्लीट कर लिए थे कि sansadhan कौन-कौन से होते हैं, उन्हें किस तरह से बांटा गया है, किसके बारे में क्या हमें सीखना होता है, ये चीज हम देख लिए थे। सो आइए हम देखते हैं। अब हमें देखना है कि sansadhan कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। sansadhan कितने प्रकार के होते हैं, तो sansadhan हमारे कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, है ना। sansadhan दो प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। पहला क्या हो गया, manavisansadhan, और दूसरा क्या हो गया आपका, gairmanavisansadhan, ठीक है ना। sansadhan कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। पहला क्या है, manavisansadhan, और दूसरा कौन हो गया, gairmanavisansadhan। अब आइए देखते हैं कि manavisansadhan में कौन-कौन से sansadhan आते हैं, ठीक है। ज्ञान, अभिवृत्ति, कौशल, समय और क्या है, ऊर्जा। आपको कुछ समझ में आ रहा है? ये सारी चीजें क्या होती हैं, शरीर के अंदर होती हैं। क्या होती हैं, शरीर के, शरीर के अंदर, अंदर आपका क्या है, बराबर आपका नेचर है, ठीक है ना। नेचर बता रहा है, ठीक है ना। क्या बता रहा है, नेचर बता रहा है। ये सारी चीजें आप में हैं, आपके स्वयं में है, ठीक है ना। ज्ञान, ज्ञान अगर मनुष्य के पास, हम लोगों के पास ज्ञान ना रहे तो क्या हम पढ़ाई कर पाएंगे? क्या हम समझ पाएंगे कि हम क्या खा रहे हैं, क्या बनाएं, क्या काम करें, कैसे हमारा परिवार सही रहेगा? किसी कार्य को हम सही तरीके से कर सकते हैं अगर ये sansadhan हमारे पास ना हो तो? नहीं कर सकते, ठीक है ना। ज्ञान, ज्ञान का मतलब क्या होता है, बुद्धि, बुद्धि, दिमाग, बुद्धि, दिमाग, जिससे क्या करते हैं आप, तरह तरह की चीजों को सोचना, विचारना, क्या करते हैं, सोचना, सोचना, विचारना, विचारना, निर्णय लेना, निर्णय लेना। आप निर्णय ले लेते हैं कि हमें ये पढ़ना है, ये पढ़ाई करके ये कंप्लीट करके हमें इसके बाद से इस, इसे कंप्लीट करना है, फिर क्या करना है, वैकेंसी की तैयारी करनी है, वैकेंसी के बाद अच्छी तरह से हम क्या होंगे, अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे, ठीक है ना। तो ज्ञान क्या है, ज्ञान हमारा क्या है, manavisansadhan है। और किस तरह से है, देखिए ये हमारा बुद्धि है, दिमाग है। और एक बात और सोचिएगा कि जो manavisansadhan होता है ना, उसे ना ही कोई, ये देखिए जो भी manavisansadhan जितने भी हैं उसे ना ही कोई चुरा सकता है, चुरा सकता, ना छीन सकता है और ना ही ले सकता है। सबके आगे ना लगा लीजिएगा, ठीक है ना, ना ही छीन सकता और ना ही ले सकता है, कोई नहीं ले सकता। क्या आपका ज्ञान कोई ले सकता है? अगर आप तेज हैं, अगर कोई विषय पढ़ने में तेज हैं, तो कोई नहीं आपसे ले सकता। ये चीज है, कोई नहीं ले सकता आपसे, ठीक है ना। आप अगर घर में तेज हैं किसी, किसी विषय में, तो क्या आपकी दूसरी बहन उस विषय में आपसे छीन सकती है बुद्धि कि दे दो मैं तेज हो जाऊं? तब तो ऐसे होता तो पेपर हॉल में जब हम जाते तो पापा का दिमाग ले लेते, चाचा का दिमाग ले लेते, भैया का दिमाग ले लेते कि इनकी आईक्यू तो बहुत तेज है, चलो सॉल्व कर लेंगे सारे क्वेश्चन। तो ठीक है ना, उसी बात को कहा गया है कि ना ही कोई चुरा सकता है, ना छीन सकता, ना ले सकता, कुछ नहीं कर सकता, ठीक है ना। हमारा स्वयं का बस होता है अपने क्या manavisansadhan पे, ठीक है ना। हमारी अभिवृत्तियां हो गई, जो भी हमारे इच्छाएं हैं, सोच है, विचार है, शक्तियां हैं, वो सब क्या है, हमारे अंदर समाहित है, ठीक है। हमारा कौशल है, अगर हम, हमारा कौशल, मम्मी का कौशल है कि वो पनीर की सब्जी बहुत अच्छा बनाती है रेस्टोरेंट के जैसा, ठीक है ना, वो उनका कौशल उसमें है। वो अचार, मुरब्बे, पापड़ जो भी चीज़ बनाना होता है वो बेस्ट बनाती हैं, लजीज बनाती हैं, तो वो उनका कौशल है। हमारा कौशल है कि हम बहुत सुंदर लिख लेते हैं, बहुत अच्छा हम पढ़ लेते हैं, है ना। पापा का कौशल है कि बहुत अच्छे तरीके से अपने क्या बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं, बिजनेस को आगे चलाते हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीजें हैं। समय है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ये हमारे sansadhan होते हैं जो क्या होते हैं, सबके पास, सबके पास बराबर होता है, बराबर होता है। यह एक ऐसा sansadhan है कि सबके पास बराबर होता है। क्या होता है, वन डेज एक डेज में ट्वेंटी फोर आवर, ठीक है ना, ट्वेंटी फोर आवर सबके पास क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है ना। अब आप उसका प्रयोग सही तरीके से कर रहे हैं, समय के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, तो आपका क्या होगा, किसी ना किसी दिन चल के क्या होगा, लक्ष्य की प्राप्ति होगी, लक्ष्य की प्राप्ति होगी ही होगी, प्राप्ति होगी, ठीक है ना, लक्ष्य की प्राप्ति होगी अगर आप सही से इस समय का उपयोग कर रहे हैं। या फिर दिन भर सारे दिन सोए जा रहे हैं, दोपहर तक उठ रहे हैं, सुबह को लेट उठ रहे हैं, लेट जल्दी स्कूल भाग रहे हैं, तो भाई नींद कहाँ पूरी हुई है। चलो घंटी भी वैसे पढ़ी जाएगी उसी हिसाब से, तो क्या होगा, बेकार है आपका ये टाइम। और ये ऐसा एक sansadhan है कि जो समाप्ति के बाद आपको मिलने वाला नहीं है। क्या आपका किशोरावस्था बीत जाएगा तो दोबारा किशोरावस्था मिलेगा संभलने के लिए? जो पीछे के चैप्टर में, पीछे के लेसन में आपने पढ़ा, क्या आपको मिलेगा? नहीं मिलेगा, है ना। तो उसी बात को कहा जा रहा है कि समय क्या है, बहुत मूल्यवान आपका क्या है ये, ठीक है ना। तो आप अपने समय का सदुपयोग करिए और क्या करिए, नियमतः किसी कार्य को करिए, फिर चाहे आपका योगा हो के, उठने का तौर तरीका हो गया, खाने पीने का तौर तरीका हो गया, स्कूल जाना, स्कूल से आना, पढ़ाई लिखाई करना, तो क्या होगा, एक एक ना एक दिन क्रमशः आप क्या करेंगे, लक्ष्य की प्राप्ति करेंगे। जब इसी में हमारा बाधा बनेगा तो हम कहाँ फिर आप प्राप्त करेंगे, नहीं ना। आप देख रहे हैं सबके पास ये वही टाइम होता है। अब क्या पता आपके अलावा आपके क्लास, आपका क्लासमेट, आपके क्लास का कोई बच्चा इसे टोटल फॉलो कर रहा है, ट्वेंटी फोर आवर कितने घंटे हमें सोना है, कितने पढ़ना है, तो क्या कर रहा है, बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है, तो आपसे क्या होगा, वाकई वो तेज हो जाएगा, ठीक है ना। तो बहुत लोग ऐसे हैं कि समय के अकॉर्डिंग चलते हैं, बिना समय के अकॉर्डिंग, बिना किसी कार्य को किए, बिना प्रयास किए हमें किसी लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होगी, ठीक है ना। ऊर्जा है, ऊर्जा क्या है, आप में स्वयं है, शक्ति है, एनर्जी को बताया जा रहा है, ठीक है ना। किसे बताया जा रहा है, एनर्जी को बताया जा रहा है, ठीक है ना। आप क्या सही से खाइए पीजिए ना, पोषक तत्वों को ना लीजिए, तो आपके अंदर क्या एनर्जी रहेगा? नहीं ना रहेगा। पीछे के क्लास में आपने पूरा लेसन थ्री क्या दिखा था, पोषण आहार से संबंधित, ठीक है ना, जिसमें देखे थे ना आपने, आरडीए भी सुझाव दिया है, आईसीएमआर ने सुझाव दिया है, डब्ल्यूएचओ ने सुझाव दिया है। तो क्यों दिया है? इसी के लिए कि आपके ये सारे sansadhan क्या रहे हैं, आपके आपके लिए महत्वपूर्ण है, जिसका क्या करिए, उपयोग करिए, उसे वेस्ट ना होने दीजिए। उसके जरिए आप अपने लक्ष्यों का क्या करिए, अन्न करिए, ठीक है ना। तो यही सारी चीजें हैं। इसके अलावा भी हैं, क्या क्या होते हैं, प्रेम, प्रेम, दया, दया, परोपकार, क्रोध, साहस, शौर्य, ये सब क्या है भाई? प्रेम ये आपके अंदर की भावना है। देखते हैं ना किशोरावस्था में तरह तरह का प्रेम होता है, मम्मी पापा से बहुत लगाव होता है, मम्मी पापा से बहुत लगाव होता है, तो क्या होता है, इधर उधर ताकना झांकने वाला भी हो जाता है प्रेम। तो तरह तरह दया होती है इस टाइम पे, किसी को भी वैसे आदमी को देख जाओ, गरीब दुखिया को तो बहुत दया होती है, मम्मी खाना दे दो इसे, चाहे ये है वो है, किसी के भी अंदर क्रोध का, ये सब क्या है, manavisansadhan है, ठीक है ना, manavisansadhan है। नाउ नेक्स्ट, अगले वाले पे देखते हैं। दूसरा क्या है, गैर manavisansadhan। अब गैर मानवीय का अर्थ क्या होता है, बस यही जान जाइए, जो आपके अंदर है वो मानवीय है, जिसे कोई ले नहीं सकता, चुरा नहीं सकता, छू नहीं सकता, देख नहीं सकता, ठीक है ना, वो क्या है, आपका मानवीय है। इसके अलावा जो भी आपके कार्य को सरल बनाने में, जो भी क्या हो रहा है, सॉरी, हाँ, यहाँ देखते हैं क्या है, जो भी आपके sansadhan है, क्या है, sansadhan है, ठीक है ना, जो भी आपके कार्य को सरल बनाने में, आसान बनाने में, ठीक है ना, आसान बनाने में, आसान बनाने में भूमिका निभा रहा है, कार्य कर रहा है, वो क्या है? वो सब क्या है? sansadhan है, ठीक है ना, sansadhan है। फिर चाहे वो मानवीय sansadhan हो के या गैर मानवीय sansadhan। अब जो भी आपके शरीर के बाहर है वो क्या है? आपका हेल्प कर रहा है। क्यों? माइक्रोवेव है तो आपको क्या कर रहा है? मसाला पीसने का हेल्प कर रहा है ना, वो भी एक sansadhan है, ठीक है ना। अब वो सारे sansadhan किसके किसके जरिए आएंगे वो हम देखेंगे, ठीक है ना। वो भी sansadhan है। सिलबट्टे पे अगर हम पीसेंगे तो कब तक पीसते रहते हैं, देखते हैं ना, टाइम लगता है। पोछा लगाने वाला ये फ्रिज है, फ्रिज में हम हरी सब्जियों को स्टोर कर लेते हैं, ठीक है ना। तो यही चीज है। अब आइए देखते हैं गैर मानवीय sansadhan। धन है गैर मानवीय sansadhan, भाई सबके पास धन है, किसी के पास ज्यादा है किसी के पास कम है, लेकिन क्या है सबके पास होता है थोड़ा बहुत, ठीक है ना। हम दे ले सकते हैं, हम कहते हैं ना कि हमें इतना दे दो, हमें उतना दे दो, ठीक है ना, तो हम दे ले सकते हैं, गैर मानवीय sansadhan है, ठीक है ना। स्थान हो गया, कहीं दिल्ली, आगरा, मुंबई, ये सब क्या है? sansadhan है। भाई हमारा कहीं क्या होता है, एग्जाम पड़ता है तो हम पता करते हैं ना कि किस जगह पे पड़ा है, किस स्थान पे पड़ा है, तो क्या है हमारे लिए sansadhan है। अगर हमारे आसपास ही बहुत अच्छी अच्छी जगहों पे सुविधाएं हैं पेपर के लिए तो वहीं पड़ जाता है, तो वो भी हमारी वो सुविधा क्या है, स्थान के तौर पे sansadhan है, ठीक है ना। अनेक स्थानों पे हमें बैंक की सुविधा मिल जा रही है, ये क्या डॉक्टर की सुविधा मिल जा रही है, स्कूल की सुविधा मिल जा रही है, होटल वगैरह की सुविधा मिल जा रही है, तो क्या है ये स्थान पे <coughs> किया जाता है, ठीक है। साज सामग्री, अब चाहे आपका मेकअप का किट हो गया, लिप लिपस्टिक, बिंदी, क्रीम, पाउडर, चाहे जो कुछ भी हो के, आ, या फिर घर को सजाने के लिए कोई भी चीजें हो के, पर्दा है, ड्रेसिंग टेबल है, मेज है, कुर्सी है, सोफा है, टेडी है, फ्लावर है, पॉट है, कोई भी चीज हुआ तो क्या हो गया आपका साज सामग्री हो गया, उपस्कर हो गया, ठीक है ना। क्या हो गए ये दोनों आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये इन्हीं सारी चीजों को बताया गया है आपका। आशा करती हूँ कि अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा हो या फिर मेरे बताने में कोई कमी हो के तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा, ठीक है ना, क्योंकि गलती हर किसी से हो सकती है। बाकी मैं कोशिश करूंगी और अच्छा बताने को। गैर मानवीय गैर मानवीय सामग्री, ठीक है ना। तो समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। sansadhan क्या है? sansadhan। संसाधनों को विभिन्न प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। ये देखते कैसे वर्गीकृत है। मानव, गैर मानव sansadhan, व्यक्तिगत साझे sansadhan, प्राकृतिक सामुदायिक sansadhan। अब हम इन वर्गीकरणों में प्रत्येक के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। आइए देखते हैं प्रत्येक के बारे में क्या कहा जा रहा है कि हम पढ़ेंगे।
थो, थोड़ा बड़ा करते हैं, आपको दिखाई नहीं देगा। हम्म, देखिए, manavisansadhan, मानव और गैर मानव sansadhan, ठीक है ना। manavisansadhan पहले पढ़ लेते हैं। किसी भी कार्यकलापों को करने के लिए मानव sansadhan प्रमुख होता है। भाई क्या है, बुद्धि, बुद्धि ही ना रहे तो क्या हम किसी कार्य को कर सकते हैं? कोई कार्य नहीं कर सकते। हमारा सोच विचार ना रहे, हमारा नजरिया ना रहे सही, तो हम क्या किसी लक्ष्य की, लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं? हुँ? नहीं कर सकते हैं। तो वही कह, कह रहा है कि manavisansadhan क्या है, प्रमुख sansadhan है, ठीक है ना। ये sansadhan प्रशिक्षण और आत्मविश्वास के माध्यम से विकसित हो किए जाते हैं। भाई हम जितना ही पढ़ेंगे उतना ही क्या होता है, हमारा दिमाग तेज होता है। हम अभी बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं तो लगता है ना कि कुछ हम बीच में भूल गए, तो हम तैयारी कैसे करेंगे वैकेंसी की, नहीं कर सकते ना। अगर हम क्रम वाइज पढ़े तो सारा क्या होता है, हमें याद नहीं करना पड़ता है, रट्टू तोता नहीं बनना पड़ता है, ठीक है ना। तो हमारी बुद्धि खुद उसे चुनते जाती है, उसे समझते जाती है, अंदर रखते जाती है, ठीक है ना। तो वही बात है, हम जितना ही आत्मविश्वास किसके द्वारा, प्रशिक्षण के द्वारा और आत्मविश्वास के माध्यम से हम विकसित। अब ये नहीं कि हम पढ़ रहे हैं लेकिन आत्मा में है, मैं चलते कुछ खा लेते, चलते कुछ पी लेते, चले अब घूमने का टाइम हो गया, लेकिन पढ़े जा रहे हैं, क्या फायदा। तो उसी बात को कहा जा रहा है। उदाहरण के लिए किसी क्षेत्र कार्य के संबंध में ज्ञान अर्जित किया जा सकता है। अब भाई कहीं का भी आपको कोई भी ज्ञान है तो क्या है, ज्ञान तो बढ़ रहा है। कौशल का विकास किया जा सकता है। आपके अंदर ज्ञान है, कौशल है, देखे थे ना manavisansadhan में यही सब तो है, जिससे आपको रुझान को विकसित करने में सहायता मिलेगी। आइए हम मानव sansadhan के बारे में विस्तार से पढ़ते हैं। क्या मानव sansadhan के बारे में विस्तार से।